So hello and welcome. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास इलेवंथ मैथमेटिक्स का chapter number three TRIGONOMETRIC FUNCTION का एक्सरसाइज 3.1। ठीक है, तो जैसा कि इसके पहले वाले वीडियोस में हमने क्या किया था, एक्सरसाइज के 3.1 के इंट्रोडक्शन वाले पार्ट को हमने कवर कर लिया था। साथ ही साथ क्या होता है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस क्या होते हैं, रेशियोज क्या होते हैं, एंगल्स क्या होते हैं, ये सारी की सारी चीजें हमने वहाँ पर क्या की थी, कवर जो है कर ली थी। ठीक है, तो आज हम लोग इस वीडियो में देखते हैं पहला क्वेश्चन जो है एक्सरसाइज 3.1 का क्या बोल रहा है। देखो, find the radian measures corresponding to the following degree measures. ठीक है, इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से डिग्री के वैल्यूज को हम लोग रेडियन में चेंज कर सकते हैं, रेडियन को कैसे डिग्री में जो है चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है वो कितना है, 25 डिग्री है। तो इसको हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर जो है सॉल्व करते हैं। ठीक है, 25 डिग्री को कन्वर्ट करना है। सो देखो फर्स्ट इसको लिखोगे कैसे, देखो आप लिखोगे गिवन दैट डिग्री, डिग्री मतलब D, D is equal to कितना दिया है 25 डिग्री। ठीक है, यही दिया हुआ है, देखो 25 डिग्री, इसको हमको कन्वर्ट करना है। तो आप कैसे लिखोगे आगे, वी नो दैट, ठीक है, आप यहाँ से स्टार्ट करोगे, we know that degree upon में 180 इज इक्वल टू थीटा अपॉन में क्या होता है, पाई होता है। ठीक है, तो अभी डिग्री की जगह हमारे पास कितना है, 25 है, अपॉन में 180 है, थीटा तो हमको चाहिए, और ये हो गया हमारा पाई हो गया। ठीक है, तो ये देखो ये हो जाएगा फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और ये हो जाएगा थर्टी सिक्स फाइव जा वन एट्टी हो जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास कितना है, फाइव अपॉन में thirty six is equal to theta upon में पाई, तो पाई यहाँ जाके क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा और इसका आंसर आएगा five pi by thirty six is equal to theta. ठीक है, आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या होता है, कंप्लीट होता है। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। देखो सेकंड क्वेश्चन क्या है, minus forty seven degree and thirty minutes. ठीक है, इस क्वेश्चन को हम लोग यहाँ सॉल्व करते हैं। तो देखो सबसे पहले तो आपको दिया क्या है उसको देखो, forty seven degree and thirty minutes. तो second question is minus forty seven degree and thirty minute. ठीक है, मैंने आपको बताया था कि डिग्री से जो छोटा होता है उसको क्या बोलते हैं, मिनट बोलते हैं। ठीक है, तो <clears throat> हमारे पास जो फॉर्मूला अवेलेबल है उसमें तो हम लोग डायरेक्टली डिग्री को किसमें कन्वर्ट करते हैं, रेडियन में। लेकिन यहाँ तो डिग्री के अलावा क्या है, मिनट्स में भी मेजरमेंट है। तो सबसे पहले हमको इसको क्या करना पड़ेगा, ये जो डिग्री सिस्टम है इसको, ये जो सॉरी मिनट जो है, इस मिनट को सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, डिग्री में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ताकि हमारा पूरा का पूरा क्वेश्चन क्या हो जाए, डिग्री में जो है कन्वर्ट हो जाए। अगर डिग्री में एक बार हमने इसको कन्वर्ट कर लिया, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको आसानी से रेडियन में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, सो देखो 47 डिग्री एंड 30 मिनट्स। तो एक चीज आपको मैंने बताया था कि 1 डिग्री इज इक्वल टू कितना होता है, मैंने आपको बताया था 60 मिनट होता है। तो 1 मिनट इज इक्वल टू कितना होगा, वन अपॉन सिक्सटी डिग्री होगा, ठीक है। तो यहाँ पर डिग्री और मिनट में ये रिलेशन है। 1 minute is equal to one upon sixty degree, so 30 minute is equal to कितना हो जाएगा, 30 अपॉन में 60 डिग्री। मतलब इसको जब सिंप्लीफाई करोगे तो वन बाई टू डिग्री, तो इसका मतलब ये कितना हो गया 30। इसको आप कन्वर्ट करोगे मिनट को, जब आप 30 मिनट को डिग्री में कन्वर्ट करोगे तो आपको डिवाइडेड बाई क्या करना पड़ेगा, 60, ठीक है। तो ये हो गया 47 डिग्री प्लस इसको सिंप्लीफाई करने के बाद ये हो गया हाफ, माइनस तो बाहर है। अब ये कितना हो जाएगा, 47 इंटू टू हो जाएगा 94, 94 प्लस 1 होल डिवाइडेड बाई 2 हो जाएगा, एलसीएम लेके क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिए तो ये कितना हो गया माइनस नाइनटी फाइव डिग्री अपॉन में 2, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, डिग्री में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कि ये जो है ये किसकी वैल्यू है, डी की वैल्यू है, ठीक है। अब देखो अगेन आप लिखोगे वी नो दैट, ठीक है, व्हाट डिग्री अपॉन में 180 इज इक्वल टू थीटा अपॉन में पाई होता है ये, ठीक है। अब इसके बाद देखो डिग्री की वैल्यू हमारे पास कितनी है, माइनस नाइनटी फाइव अपॉन में टू, ये डिग्री में है, अपॉन में 180 है is equal to theta upon में पाई है, ठीक है। अब इसके बाद क्या होगा, देखो ये जो टू है ये नीचे आ जाएगा और it will become minus ninety five upon में टू इंटू वन एट्टी हो जाएगा is equal to theta upon में पाई हो जाएगा, ठीक है। सो नाइनटी फाइव वन जा एंड नाइन, इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा नाइनटीन फाइव जा और ये हो जाएगा थर्टी सिक्स फाइव जा। तो हमारे पास कितना बचा, माइनस नाइनटीन अपॉन में थर्टी सिक्स इंटू टू कितना हो जाएगा, seventy two is equal to हो जाएगा थीटा अपॉन में पाई। तो यहाँ से जब हम लोग थीटा की वैल्यू निकालेंगे तो ये कितना आएगा, माइनस नाइनटीन अपॉन में सेवेंटी टू पाई रेडियन जो है आ जाएगा, ठीक है। अगर आप इसको और चेंज करना चाहो तो और सिंप्लीफाई कर सकते हो, जैसे पाई की वैल्यू अगर आपको रखना है या अगर आपको रखना है पाई की वैल्यू तो आप यहाँ पर रख भी सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर पाई की वैल्यू नहीं रख रहा हूँ, ठीक है। आपकी मर्जी है, अगर आप चाहो तो पाई की जगह ट्वेंटी टू अपॉन सेवन करके जो है आप उसको सॉल्व कर सकते हो, नहीं तो आपका माइनस नाइनटीन पाई अपॉन में सेवेंटी टू यहाँ पर रेडियन लिख देना, ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं हम लोग इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास 240 डिग्री। देखो इसको मैं यहीं पर सॉल्व कर देता हूं। Given that degree is equal to कितना है 240 डिग्री, एंड वापिस से आप एक स्टेटमेंट लिखोगे वी नो दैट, क्या लिखोगे कि डिग्री अपॉन में 180 is equal to theta upon में पाई, ये रिलेशन हमको पता है। तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, देखो यहाँ पर जो है इसके बाद डिग्री की जगह रख दूंगा 240, नीचे में कितना आ जाएगा 180 is equal to theta upon में आ जाएगा पाई, जीरो और जीरो कैंसल, सिक्स फोर जा एंड सिक्स थ्री जा, ठीक है। तो हमारे पास कितना आंसर आ गया, ये पाई यहाँ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो four pi by three radian is equal to हमारा क्या होगा, आंसर होगा, ठीक है। तो यह हो गया हमारा थर्ड का आंसर। उसी तरीके से जब आप फोर्थ का आंसर निकालोगे तो फोर्थ के आंसर में आप यहाँ पर क्या लिख देना, ये जो 240 था 240 के जगह भी आप लिख देना 520 लिख देना, ठीक है? तो देखते हैं इसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर जो कि बड़ा इजी है, इसको आप क्या करो वीडियो पॉज करो और एक बार खुद से सॉल्व करने की कोशिश करो कि क्या ये बन रहा है कि नहीं, ठीक है? तो देखो डिग्री के जगह भी कितना दिया है 520 डिग्री दिया है तो 520 लिख देंगे। Again we know that degree upon में 180 is equal to theta upon में 5 तो ये हो जाएगा 520 अपॉन में ये हो जाएगा 180 is equal to theta upon में पाई हो जाएगा, ठीक है? अब ये ज़ीरो और ये ज़ीरो क्या हो गया? कैंसिल हो गया, ठीक है? अब इसके बाद देखो ये कितना हो जाएगा? ट्वेंटी सिक्स टू जार और ये हो जाएगा नाइन टू जार ठीक है? अब इसके बाद तो और सिंप्लीफाई होने से रहा नहीं तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा? हमारा आंसर हो जाएगा, ये पाई यहाँ चले जाएगा तो ट्वेंटी सिक्स पाई अपॉन में जो है nine radian is equal to theta. तो ये हमारा आंसर हो गया ट्वेंटी सिक्स पाई अपॉन में नाइन। तो फ़र्स्ट क्वेश्चन हमारे यहाँ पर क्या होता है? कंप्लीट होता है, ठीक है? चलो, इसके बाद देखते हैं हम लोग सेकेंड क्वेश्चन देखो। सेकेंड क्वेश्चन में क्या बोला है? फ़र्स्ट क्वेश्चन में आपको कन्वर्ट करना था किसको? डिग्री को रेडियन में। अभी जो क्वेश्चन हमको दिया हुआ है, वो क्वेश्चन क्या है? रेडियन मेज़रमेंट में है और इसको हमको क्या करना है? डिग्री मेज़रमेंट में जो है कन्वर्ट करना है, ठीक है? और आपको इस क्वेश्चन में स्पेसिफिकली बोल दिया गया है कि आप पाई की जगह कितना यूज़ करोगे? 22 अपॉन में सेवन आपको यूज़ करना है, ठीक है? तो देखो फ़र्स्ट क्वेश्चन को मैं यहाँ पर बता देता हूँ कैसे लिखोगे आप फ़र्स्ट क्वेश्चन को, सेकंड का फ़र्स्ट है ये, सेकंड का फ़र्स्ट। तो देखो given that theta theta is equal to हमारे पास अच्छा जो भी वैल्यू रेडियन में होती है ना, वो हमेशा थीटा की ही वैल्यू होती है। तो theta is equal to eleven by sixteen जो है हमको दिया हुआ है, ठीक है? ये रेडियन है, आप इसको ऐसा लिखोगे। फिर उसके बाद एक सेंटेंस आप लिखोगे वापिस से, आपको याद भी हो गया होगा we know that degree upon में 180 is equal to theta upon में पाई, ठीक है? अब इसके बाद देखो डिग्री तो आपको चाहिए 180 को ऐसे ही रहने दो। यहाँ पर थीटा की जगह क्या रखोगे? 11 अपॉन में 16 अपॉन में पाई। अब क्वेश्चन में बोला है कि आपको पाई की वैल्यू यूज़ करनी है तो यहाँ से देखो डिग्री, यहाँ से 180 इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो 11 इंटू कितना हो जाएगा 180 और ये 16 नीचे आ जाएगा और पाई के जगह कितना रखेंगे 22 अपॉन में जो 7 है वो कहाँ चले जाएगा, ऊपर चले जाएगा। अब ये देखो 11 वन जा 11 टू जा टू वन जा टू नाइनटीन जा, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमारे पास कितना बचा देखो, जब इसको हम लोग सिंप्लीफाई करेंगे तो ये कितना आएगा देखो 90 इंटू सेवन अपॉन में 16 डिग्री, ठीक है। अब ये इसके बाद कितना हो जाएगा देखो 18 टू जा 16 और ये हो जाएगा 45 टू जा, ठीक है। अब इसके बाद देखो इसको और सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा 45 into seven it will become 315 upon में 8, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास कितना आंसर आया है, <clears throat> 315 अपॉन में 8 जो है हमारे पास आंसर जो है आया है, ठीक है? I hope आपको यहाँ तक जो है समझ में आ गया होगा। अच्छा अब देखो, आप बुक के पीछे में आंसर देखोगे तो ऐसा कुछ नहीं दिया होगा, ठीक है? इसको इसने क्या किया है? कन्वर्ट कर दिया है। तो देखो, आप चाहो तो यहीं तक भी आंसर ले सकते हो, ठीक है? लेकिन अगर आपको इसको क्या करना है, बुक में जैसा वो सॉल्यूशन किया हुआ है डिग्री के बाद मिनट में, मिनट के बाद सेकेंड में, तो मैं एक क्वेश्चन को आपको बता दे रहा हूँ कि इसको आप मिनट और सेकेंड में कैसे ला सकते हो, ठीक है? सो देखो 315 अपॉन में 8 है, इसको मैं आपको कन्वर्ट करके बता रहा हूँ, ठीक है, ताकि आप लोगों को ये याद रहे। तो देखो 315 डिग्री अपॉन में 8, तो सबसे पहले तो आप 315 को क्या करो, डिवाइड करो, किससे डिवाइड करो, 8 से। तो 8 थ्री जा कितना होता है, 24, ठीक है, तो यहाँ पर आ जाएगा 24, ठीक है, तो कितना बचेगा यहाँ पर, 75 बचेगा, ठीक है। उसके बाद एट नाइन जा कितना होता है, एट नाइन जा होता है 72, तो यहाँ कितना बचेगा, 3, ठीक है। अब देखो इसको आप कैसे लिख सकते हो, ये थ्री अपॉन में एट लिख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। मिक्स्ड फ्रैक्शन आप बनाना चाहो तो question plus remainder divided by जो है जो आता है हमारे पास डिवाइजर, ऐसा लिख सकते हैं। अब देखो ये जो 39 है ये तो कंप्लीटली डिग्री है, लेकिन यहाँ पर ये जो थ्री बाई एट है ये भी डिग्री में है, ठीक है। लेकिन थ्री बाई एट जो है हमको अच्छा नहीं लग रहा है, तो इसको हम लोग क्या बनाएंगे, पहले मिनट बनाएंगे, ठीक है। तो थ्री अपॉन में एट को मिनट बनाने के लिए आप क्या करोगे, ये थर्टी नाइन तो आपका कंप्लीटली हो गया, इसको मैं छोड़ देता हूं। अब मैं आपको दिखाता हूं कि थ्री अपॉन एट को कैसे बनाएंगे, ठीक है। ये सब रफ वर्क है, आपको करने की जरूरत, मतलब फाइनल एग्जाम में आप करना चाहो तो भी कर सकते हो, नहीं तो डायरेक्टली आप पीछे रफ करके सीधा आंसर भी जो है लिख सकते हो, ठीक है। अब ये थ्री अपॉन एट जो डिग्री है इसको अगर आपको मिनट में कन्वर्ट करना है तो आप इसको क्या करो, सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दो। तो जब आप सिक्सटी से मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना हो जाएगा, वन एट्टी अपॉन में एट हो जाएगा, ठीक है। अब वापिस से इसको आप डिवाइड करो, ठीक है। ये मैंने एक क्वेश्चन आपको रफली बता रहा हूं, ठीक है। इसको आप एट से वापिस से डिवाइड करो तो कितना हो जाएगा, देखो एट टू जार ये हो जाएगा सिक्सटीन, और फिर यहाँ पर कितना बचेगा टू, और एट टू जार फिर कितना हो जाएगा ये सिक्सटीन, फिर यहाँ कितना बचेगा फोर। फिर इस पूरे डिवीजन को आप कैसे लिख सकते हो, तो आंसर है twenty two plus four upon में एट करके लिख सकते हो, ठीक है। तो अब ये जो ट्वेंटी टू आया है ना, अब ये मिनट में आ चुका है। तो देखो एक तो हमारे पास था थर्टी नाइन डिग्री परफेक्ट था, अब ये ट्वेंटी टू क्या आ गया है, मिनट में आ गया है। अब ये जो फोर बाई एट है ये वापिस से, मतलब फोर बाई एट मतलब मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, वन बाई टू लिख सकता हूँ। तो ये जो वन बाई टू है ना ये वापिस से मिनट में है, लेकिन फिर से ये फ्रैक्शन में दिख रहा है। तो अब वन बाई टू मिनट को सेकंड में कैसे कन्वर्ट करोगे, तो वापिस से यहाँ पर सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दो तो ये वन जा और ये थर्टी जा, तो यहाँ पर क्या निकल कर आ जाएगा, थर्टी सेकेंड निकल कर आ जाएगा। तो फाइनली आंसर हमारा क्या होगा, thirty nine degree twenty two minute and thirty second will be the our answer. तो इस तरीके से आप ये पूरा का पूरा जो है वर्क जो है आप पीछे क्या कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो, आपको अलग से करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर आप चाहो तो यहीं तक भी आपका आंसर सही था, कि 315 डिग्री अपॉन में 8 तक भी सही है, लेकिन अगर आप बुक के आंसर पे चाहोगे तो इस तरीके से आप इसको क्या करना पड़ेगा, आपको डिवाइड जो है करना पड़ेगा, ठीक है। चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर पे देखो। तो क्वेश्चन नंबर फोर अभी हमारे पास क्या है, देखो यहाँ पर इसी को मैं मिटा देता हूँ थोड़ा सा, और यहीं पर हम लोग इस क्वेश्चन को क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर सेकेंड में क्या दिया है, अभी हमारे पास है माइनस फोर, आगे पीछे कुछ नहीं लिखा है, इसका मतलब समझ जाना कि वो माइनस फोर रेडियन की बात कर रहा है, मतलब अगेन वो किसकी वैल्यू है, थीटा की वैल्यू है, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्या लिखोगे, यहाँ पर थीटा इज इक्वल टू लिख देना four radian and we know that this, ठीक है। अब यहाँ थीटा की जगह कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। अब यहाँ से देखो डिग्री की वैल्यू कितनी आएगी, तो 180 eighty into four upon में पाई, ठीक है। फिर ये कितना हो जाएगा, 180 eighty into four, pi की वैल्यू 22 अपॉन में जो 7 है वो ऊपर चले जाएगा, तो ये हो जाएगा टू टू जार फोर, ये हो जाएगा इलेवन जार, ठीक है। अब इसके बाद जो है अगर आप करोगे तो यहाँ पर और सिंप्लीफाई तो ये नहीं हो सकता, तो हम लोग क्या करते हैं, सिंपली मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो 180 एटी इंटू सेवन और अपॉन में 11, तो ये आपके पास आएगा 1260 अपॉन में 11 डिग्री, ठीक है। अब वापिस से आप, मैंने आपको जो पुराना वाला मेथड समझाया अभी, ठीक, अच्छा सॉरी यहाँ पर माइनस फोर था, ये माइनस फोर है, तो ये माइनस, ये भी माइनस, ये भी माइनस, ये भी माइनस आएगा, ठीक है। तो माइनस बस नेगेटिव एंगल को दिखा रहा है, उसकी कोई कोई स्पेशल वैल्यू और नहीं है, ठीक है। अब आप इसको क्या करोगे, डिवाइड करते जाओ, डिवाइड करते जाओ, जैसे मैंने आपको यहाँ डिवाइड करना सिखाया था कि नहीं, जैसे हमारे पास 315 डिग्री अपॉन में 8 था, तो सबसे पहले मैंने इसको ऐसा डिवाइड किया, फिर 39 डिग्री, फिर 3 अपॉन में 8 आया, फिर 3 अपॉन 8 को मिनट बनाने के लिए 60 से मल्टीप्लाई किए, फिर इसको डिवाइड किए, फिर जो आया उसको फिर से 60 से मल्टीप्लाई किए। तो इस तरीके से आप उसको क्या करना, कन्वर्ट कर लेना। मैं जो है दोबारा आपको यहाँ पर नहीं बता रहा हूँ इस चीज को, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर देखो, क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर में से मैं एक क्वेश्चन वापस से आपको समझा रहा हूं, जो एक क्वेश्चन बचेगा वो आपके लिए होमवर्क रहेगा, आप उसको क्या करना, प्रैक्टिस करना, और पीछे से जो है सॉल्यूशन आप आ, जो भी आंसर आएगा अपने बुक के पीछे के सॉल्यूशन से मैच कर लेना कि सही है कि नहीं, ठीक है। सो देखो अभी जो हमारे पास क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड को मैं बता रहा हूँ, वो कितना है, फाइव पाई बाई थ्री है, तो यहाँ पर है फाइव पाई अपॉन में थ्री, तो अब यहाँ पर मैं रख देता हूँ फाइव पाई अपॉन में जो थ्री है वो नीचे आ जाएगा, आंसर है डेफिनेटली आ जाएगा, फिर ये पाई और ये पाई कैंसिल हो जाएंगे, तो यहाँ से डिग्री इज इक्वल टू कितना आएगा, 180 इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, सो 180 eighty into five divided by three, so three one जा और ये हो जाएगा थ्री सिक्सटी जा, तो सिक्सटी फाइव जा कितना होता है थ्री हंड्रेड, तो ये आंसर हमारा कितना आ गया थ्री हंड्रेड डिग्री। उसी तरीके से क्वेश्चन नंबर जो फोर्थ है आपके लिए होमवर्क है, आप इसको क्या करना, सॉल्व जो है कर लेना, ठीक है। चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड को हम लोग देखते हैं। थर्ड है, देखो क्या बोल रहा है question number third, a wheel makes 360 revolution in one minute.
एक जो व्हील है वो क्या करता है? 360 टाइम रिवॉल्व करता है मतलब उतने बार घूमता है एक मिनट में, ठीक है? थ्रू हाउ मेनी रेडियन अब आगे का क्वेश्चन देखो, ये तो इसने सिनारियो बताया कि ऐसा ऐसा हो रहा है। अब आगे क्वेश्चन ये पूछ रहा है through how many radian does it turn in one second तो वो एक सेकेंड में कितना रेडियन जो है टर्न करेगा, ये अभी हमको क्या करना है, बताना है। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। एक व्हील है जो कि एक मिनट में 360 टाइम क्या करता है, रिवॉल्व करता है, और फिर बोल रहा है आपसे कि एक सेकेंड में वो कितना रेडियन जो है टर्न करेगा, हमको ये बताना है। ठीक है, सॉल्व करते हैं इसको। चलो क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, गिवन दैट पहले लिख लेते हैं। गिवन दैट क्या गिवन है, a wheel revolve 360 times in one minute. अच्छा, इसको मैं क्या ऐसा लिख सकता हूं, ठीक है, ये रिवॉल्व है ना, आप लोग थोड़ा इसको देख लेना, ठीक है। क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं क्या कि one minute is equal to 360 revolution? Answer है डेफिनेटली लिख सकता हूं मैं, ठीक है। अब इसके बाद देखो वन मिनट में कितने सेकेंड होते हैं, आंसर है 60 सेकेंड होते हैं। तो मैं क्या इसको ऐसा भी नहीं लिख सकता क्या कि 60 second is equal to 360 revolution? Answer है बिल्कुल लिख सकता हूं मैं, ठीक है। अब उसके बाद देखो क्या होगा, अगर ये जो है 60 सेकेंड में इतने बार रिवॉल्व कर रहा है, इसका मतलब ये एक सेकेंड में कितने बार रिवॉल्व करेगा? आंसर है 360 अपॉन में 60 डिग्री, जीरो जीरो कैंसिल, सिक्स वन जा सिक्स सिक्स जा। इसका मतलब क्या है कि ये एक सेकेंड में क्या कर रहा है, सिक्स रिवॉल्यूशन जो है कर रहा है, ठीक। अब आपको एक चीज पता होगा, यहां पर मैं लिख देता हूं, we know that, we know that for one complete revolution, for one complete revolution it rotate two pi radian, ठीक है। अब ये क्या मैं आपको समझा रहा हूं, अगर कोई व्हील है, व्हील अगर एक कंप्लीट राउंड घूमता है, एक पूरा चक्कर लगाता है, इसका मतलब वो डिग्री में कितना घूमता है, मैंने आपको बताया था 360 डिग्री, और एक कंप्लीट जब घूमेगा तो 360 मतलब ये कितना है, 2 पाई रेडियन। तो जब भी कोई चीज एक कंप्लीट सर्कल में घूम जाती है तो वो कितना एंगल कवर करती है, 2 पाई रेडियन जो है कवर करती है, ठीक है। तो इसी चीज को मैंने यहां पर लिखा है, we know that for one complete revolution it rotate two pi radian या it revolves two pi radian, इतना जो है एक चक्कर में ये घूमता है। तो देखो क्वेश्चन में हमको बोला है कि एक सेकेंड में कितना रेडियन घूमेगा, तो देखो एक सेकेंड में वो छह बार घूमता है और एक बार में कितना रेडियन घूमता है, टू पाई। सो यहां पर हम लोग लिखेंगे so So in one second will will rotate, कितना रोटेट करेगा? देखो एक रिवॉल्यूशन में टू पाई रेडियन, तो छह रिवॉल्यूशन में कितना, इंटू सिक्स, मतलब आंसर हमारा कितना आएगा, ट्वेल्व पाई रेडियन, ठीक है। आप यहीं तक लिख के छोड़ देना कि वो जो है एक सेकेंड में क्या करेगा, ट्वेल्व पाई रेडियन जो है वो कंप्लीटली जो है घूमेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड भी क्या होता है, कंप्लीट होता है। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर पे। देखो क्वेश्चन नंबर फोर क्या दिया है, Find the degree measure of the angle subtended at the center of a circle of radius 100 centimeter by an arc of length 22 centimeter. मतलब यहाँ पर यह बोल रहा है कि पहली चीज तो आपसे पूछ रहा है कि आप किसमें निकालो वैल्यू को, डिग्री सिस्टम में, ठीक है। कब निकालना है, जब कोई, देखो यहाँ पर बोल रहा है ना, the angle subtended at the centre of a circle. मान लो हमारे पास एक सर्कल है और इस सर्कल का सेंटर है, ठीक है, और सर्कल का रेडियस कितना है, 100 सेंटीमीटर का रेडियस है, और लेंथ ऑफ आर्क कितना है, 22। अब आर्क क्या होता है, मैंने आपको बताया था, पेरीमीटर पर आप जितना डिस्टेंस ट्रेवल करते हो वो आर्क होता है। तो मान लो ए से लेके जो है ये जो बी है, इस बी तक का जो डिस्टेंस है ये कितना है, 22 सेंटीमीटर है। तो ये जो बी पॉइंट है ये इसके साथ कितना एंगल बना रहा है, आंसर है थीटा एंगल सपोज बना रहा है। तो यही थीटा एंगल की वैल्यू अभी आपको क्या करनी है, फाइंड आउट करनी है। सो I hope आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। मैंने आपको रफली डायग्राम बना के भी समझा दिया कि एक सर्कल है जिसका रेडियस 100 सेंटीमीटर है और एक आर्क है जो कि 22 सेंटीमीटर का है। तो ये जो आर्क है ये सर्कल के सेंटर के साथ कितना एंगल बनाएगा ये अभी हमको फाइंड करना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को देखो कैसे सॉल्व करोगे। इसको टैकल करने के लिए आप याद करो हमारे पास एक फॉर्मूला था। कौन सा फॉर्मूला था, since theta angle is equal to क्या होता है, आर्क अपॉन में रेडियस होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो आर्क पता है क्या, डेफिनेटली पता है। रेडियस पता है क्या, डेफिनेटली पता है। मतलब theta is equal to L upon R वाले फॉर्मूले से ये वैल्यू हमको मिल जाएगी। लेकिन एक प्रॉब्लम ये आएगी कि इसमें क्वेश्चन में क्या बोला है कि आप डिग्री मेजर में निकालो, लेकिन यहाँ पर जो थीटा की वैल्यू निकल कर आती है, थीटा की वैल्यू हमेशा जब पुट भी करोगे तब भी रेडियन में पुट करोगे, जब आंसर आएगा तब भी वो रेडियन में ही क्या होगा, आएगा। तो कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ से थीटा की वैल्यू रेडियन में निकाल लेंगे और रेडियन में निकालने के बाद हम लोग क्या करेंगे, उसको जो है डिग्री मेजर में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम लोग लिखते हैं, सबसे पहले गिवन that लिखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। तो देखो क्वेश्चन नंबर फोर में आप देखो प्रॉपर स्टेटमेंट पे लिखने का आदत डालो, ठीक है। मैथमेटिक्स का कोई भी चैप्टर हो आप given that, we know that ऐसे स्टेटमेंट लिखा करो, ठीक है, डायरेक्टली सॉल्व मत किया करो, ठीक है। So given that radius of a circle, ऐसा आप लिखना, रेडियस ऑफ अ सर्कल कितना दिया है देखो 100 सेंटीमीटर।
And length of arc, मैं शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ arc, arc is equal to हमको कितना गिवन है देखो क्वेश्चन में 22 सेंटीमीटर, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग लिखेंगे we know that, we know that, what you know that, that is angle is equal to arc upon में रेडियस। अब अगर आर्क की वैल्यू सेंटीमीटर में है तो रेडियस भी सेंटीमीटर में होना चाहिए। और ध्यान से देखो यहाँ पर दोनों का यूनिट क्या है, सेम है। अगर एक मीटर होता, एक सेंटीमीटर होता तो सबसे पहले आप क्या करते, उस यूनिट को सेम बनाते। तो यहाँ तो बनाने की जरूरत है नहीं, ऑलरेडी है। तो देखो आर्क कितना है, 22 है, रेडियस कितना है, 100 है। तो जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो यह हो जाएगा इलेवन बाई फिफ्टी जो है आएगा। और ये किसमें रहेगा, क्या डिग्री में रहेगा? आंसर है नहीं, थीटा के वैल्यू हमेशा किसमें आती है, रेडियन में। लेकिन क्वेश्चन की डिमांड तो कुछ और थी। क्वेश्चन की डिमांड क्या थी कि आपको इसकी वैल्यू फाइंड करनी है किसमें, डिग्री सिस्टम में। तो आप डिग्री सिस्टम में कैसे फाइंड करोगे, तो अगेन आप लिखोगे we have, we have what you have relation that D upon में 180 is equal to theta upon में पाई। अभी आपको डिग्री में चाहिए, थीटा की वैल्यू आपके पास है इलेवन बाई फिफ्टी, पाई की वैल्यू आप रख दो twenty two upon seven into ये 180 ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। जब आप इसको रीअरेंज करोगे तो ये हो जाएगा इलेवन इंटू सेवन और 50 नीचे आ जाएगा, ये 22 यहाँ आ जाएगा, ये 180 जो है यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो इलेवन वन जा, इलेवन टू जा, टू वन जा, टू नाइनटी जा, तो जीरो और zero cancel, so nine into seven sixty three, sixty three upon में फाइव, ठीक है। तो 63 अपॉन में जो 5 है ये हमारा क्या है, आंसर है, ठीक है। तो अगर आप इसको और चेंज करना चाहो तो और भी चेंज कर सकते हो, ठीक है, इट डिपेंड्स ऑन यू। ये हो गया हमारा आंसर। अगर आप चाहो तो इसको मिनट और सेकेंड में फर्दर जो है चेंज कर सकते हो, इट डिपेंड्स ऑन यू, करना होगा तो कर लेना, नहीं तो फिर यहीं तक आप आंसर लिख के छोड़ सकते हो। तो क्वेश्चन नंबर 4 हमारा यहाँ पर क्या होता है, कंप्लीट होता है। Now we are moving to question number 5 and देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5 क्या दिया है हमको। देखो, in a circle of diameter, अभी हमको क्या दिया है, डायमीटर, एक सर्कल है जिसका डायमीटर है 40, मान लेते हैं ये एक, it is a circle and its diameter is 40, so this is the diameter, ठीक है। The length of chord is 20 centimetre. अब देखो लेंथ ऑफ कॉर्ड, अब आपने बेसिक चीजें तो क्लास सेवंथ एट्थ में पढ़ी होगी कि कॉर्ड क्या होता है, ठीक है। Find the length of minor arc of the chord. अब यहाँ पर आपको क्या करना है, वो जो, अ, find the length of minor arc, minor arc जो फॉर्म करेगा कॉर्ड के साथ, ये चीज हमको क्या करनी है, फाइंड करनी है, ठीक है। सो देखो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को। सबसे पहले तो गिवन that लिखते हैं, फिर उसके बाद इसको हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। अच्छा, अगर आपको डायमीटर पता है तो आप रेडियस निकाल सकते हो, डेफिनेटली निकाल सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। डायमीटर को 2 से डिवाइड करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, रेडियस मिल जाएगा। ये तो हमने छोटे क्लासेस में बहुत की होगी, ठीक है। तो देखो पहले गिवन दैट लिख लेते हैं हम लोग, गिवन that what dia of circle मतलब डायमीटर ऑफ़ सर्कल कितना है? Dia of circle is 40 centimetre I think centimetre है। हाँ तो then radius will be कितना हो जाएगा? जब आप रेडियस निकालोगे तो radius will be 40 divided by two मतलब हो जाएगा 20 सेंटीमीटर। सो देखो, ये मान लो वो सर्कल है और उसका रेडियस कितना दिया है? 20 so let us say O A is a 20 centimetre radius ठीक है? अब देखो, यहाँ पर जो है एक और चीज़ इंफॉर्मेशन गिवन है, क्या गिवन है? The length of chord is 20 centimetre ठीक है? लेंथ ऑफ़ कॉर्ड देखो length of chord length of chord is 20 centimetre ठीक है? गिवन that हमने लिख लिया। अब इसके बाद देखो, ये जो रेडियस ये 20 सेंटीमीटर है तो मान लो एक सर्कल ये है और इस सर्कल का जो रेडियस है, ये सर्कल का रेडियस है 20 so O A is the radius of circle and is having the length 20 centimetre अब क्वेश्चन में दिया है कि जो कॉर्ड है, वो कॉर्ड का लेंथ कितना है? 20 सेंटीमीटर। तो एक कॉर्ड हम लोग यहाँ पर ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है? ये हमने क्या किया? एक कॉर्ड ड्रॉ किया ए बी ये हमने कॉर्ड ड्रॉ किया और ए बी का जो लेंथ है वो कितना है? 20 तो अगर मैं इस बी वाले पॉइंट को सर्कल के सेंटर के साथ अगर ज्वाइन करता हूँ तो ये भी तो क्या होगा? 20 होगा। क्यों 20 होगा? क्योंकि ओबी भी तो क्या है? रेडियस है। ओ ए भी रेडियस है ओबी भी रेडियस है तो दोनों के दोनों 20 20 हो गए। और ये क्या हुआ? ये तो क्वेश्चन में दिया था कि कॉर्ड का जो लेंथ है वो 20 है। अब देखो, एक ट्रायंगल आपके पास ऐसा बन रहा है कि नहीं बन रहा है? देखो, अगर मैं इसको यहाँ पर वापस से ड्रॉ करूँ तो यहाँ पर ओ है, यहाँ ए है और यहाँ बी है और ओ ए बी एक ट्रायंगल बन रहा है जिसमें तीनों साइडों का जो लेंथ है वो कितना है? 20 20 20 है। ठीक है? अब एक बात बताओ, ऐसा कौन सा ट्रायंगल होता है जिसमें तीनों साइड्स क्या होते हैं? सेम होते हैं तो आंसर है इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है। और इक्विलेटरल ट्रायंगल का हर एक एंगल की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है? 60 तो ये भी 60 होगा, ये भी 60 होगा, ये भी 60 होगा। तो ये वाला जो सर्कल के सेंटर के साथ जो एंगल फॉर्म करेगा वो कितना होगा? 60 डिग्री जो है यहाँ पर होगा। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे here here chord and radius forms an equilateral triangle. आप ऐसा लिख भी सकते हो और इस ट्रायंगल के यहाँ पे ट्रायंगल को आप ये डायग्राम को आप दिखा भी सकते हो और ट्रायंगल को भी दिखा सकते हो। Forms an equilateral triangle and angle of equilateral equilateral Lateral triangle is degree में बात करें तो कितना होता है? 60 डिग्री, ठीक है? या each angle of equilateral triangle भी आप लिख सकते हो। Each angle of equilateral triangle is 60 degree. So यहाँ पर हमारे पास थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 60 डिग्री आएगी, ठीक है? लेकिन अगर हमको कुछ भी चीजें यूज करनी है, थीटा भी अगर हमको यूज करना है, तो थीटा हमेशा किसमें होना चाहिए? डिग्री में नहीं होना चाहिए, वो तो रेडियन में होना चाहिए। तो इसको रेडियन में कैसे बदलोगे? तो रेडियन में बदलने के लिए सिंपल सा तरीका है, इसको पाई अपॉन वन एट्टी से क्या करो, मल्टीप्लाई कर दो, जिससे ये क्या हो जाएगा, रेडियन में बदल जाएगा। तो जीरो और जीरो कैंसिल, थ्री वन जा थ्री सिक्स जा कैंसिल, सॉरी सिक्स थ्री जा, तो यहाँ पर हमारे पास कितना आया, पाई बाई थ्री रेडियन जो है आ गया, ठीक है। अब देखो हमारे पास क्या है, रेडियस है, हमारे पास लेंथ ऑफ कॉर्ड है, और हमने क्या ढूंढ लिया, एंगल। लेकिन क्वेश्चन में ध्यान दो, ये आपको क्या निकाला है, क्या निकालने बोला, length of minor arc. Minor arc मतलब समझ रहे हो ना, आपको ये आर्क की वैल्यू निकालनी है, कौन सी, ये जो आर्क जो फॉर्म हो रहा है ना, ये आर्क आपको निकालना है। तो आप कैसे निकालोगे, तो याद करो आप क्लास टेंथ में आपने पढ़ा होगा कि लेंथ ऑफ आर्क कैसे निकाला जाता है। तो इस चीज को मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ, ठीक है। इस ट्रायंगल को मैं थोड़ा सा इरेज कर देता हूँ और आपको यहाँ पर समझा रहा हूँ कि लेंथ ऑफ माइनर आर्क जो है कैसे निकाला जाता है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे we know that what length of minor arc, length of minor arc is equal to क्या होता है, थीटा अपॉन में 360 इंटू टू पाई आर होता है, ये आपने पढ़ी होगी। तो देखो थीटा की वैल्यू अभी हमारे, अच्छा ये तो डिग्री में है, ठीक है, तो आप डिग्री वाली वैल्यू को रख लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप यहाँ पर थीटा की जगह 60 डिग्री रख लो, तो ये हो जाएगा 60 अपॉन में ये हो जाएगा 360 इंटू टू इंटू पाई, और रेडियस कितना है, रेडियस 20 है, तो ये गया इसके साथ सिक्स वन जा सिक्स सिक्स जा और सिक्स थ्री टू जा, और ये हो जाएगा टेन जा। तो हमारे पास कितना है, टेन टू जा ट्वेंटी पाई अपॉन में थ्री, तो आंसर है ट्वेंटी पाई अपॉन में थ्री। तो यहाँ पर हमने इसका आंसर कितना ढूंढ लिया, ट्वेंटी पाई बाई थ्री, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसको सॉल्व किया है, अगर आपको समझ में नहीं आया होगा तो आप खुद से भी इसको क्या कर सकते हो, सिंप्लीफाई कर सकते हो, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है। तो हमारा आंसर क्या होगा, twenty pi by three will be the our answer, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन जो है क्लियर हो गया होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोल रहा है, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स बोल रहा है कि इन टू, अच्छा ऐसा क्वेश्चन हमने अब इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में हमने कवर कर लिया था, ठीक है। तो एक बार आप क्या करो, वीडियो को पॉज करो और खुद से इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो, फिर अगर नहीं बनेगा तो आप इस वीडियो को प्ले करके देखना, अगर बन जाता है तो वेरी गुड, ठीक है। देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोल रहा है, If in two circles, अगर हम लोग दो सर्कल्स लेते हैं, arc of the same length, और दोनों सर्कल में क्या है, हमने लेंथ ऑफ आर्क जो लिया वो सेम लिया हुआ है, और दोनों सर्कल क्या कर रहे हैं, अपने अपने सेंटर्स के साथ एक 60 डिग्री बना रहा है, दूसरा 75 डिग्री बना रहा है। At their centre find the ratio of their radii. तो अभी हमको रेडियस के क्या निकालने हैं, रेशियो जो है हमको फाइंड करने हैं। चलो क्वेश्चन नंबर 6 को सॉल्व करते हैं। तो क्या सबसे पहले आपको जो दो सर्कल की बात की गई है, क्या दोनों का रेडियस पता है क्या? आंसर है हमको रेडियस पता ही नहीं है। तो हम लोग सबसे पहले वही चीज अज्यूम करेंगे। क्या चीज? Let the radius of circles are, let the radius of circles are R1 and R2। जो सर्कल के जो रेडियस है वो क्या है, R1 and R2 है। एंड गिवन है हमारे पास theta one is equal to कितना, 60 degree and theta two is equal to हमारे पास है 75 डिग्री, ठीक है। सो, अगर मैं थीटा वन को अगर डिग्री से रेडियन में कन्वर्ट करना चाहूं तो सिंपली पाई बाई एट्टी से मल्टीप्लाई करके इसको कन्वर्ट कर सकता हूं। तो ये इसके साथ गया सिक्स वन जा सिक्स थ्री जा, तो हमारे पास रेडियन में कितना आ गया, थीटा वन जो है थीटा वन पाई अपॉन में थ्री रेडियन जो है आ गया, ठीक है। निकाल कर रख लेते हैं, काम आएगा आगे। उसके बाद थीटा टू जो दिया देखो 75 डिग्री है, तो 75 को कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पर आप इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो जाएगा थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स फाइव जा, और ये हो जाएगा फिफ्टीन फाइव जा, तो यहाँ से कितना आ जाएगा देखो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, और ये हो जाएगा ट्वेल्व थ्री जा, तो हमारे पास कितना आ गया फाइव पाई बाई ट्वेल्व रेडियन। ये थीटा टू है, थीटा वन और थीटा टू दोनों की वैल्यू हमने क्या की रेडियन में जो है ढूंढ के निकाल ली। अब इसके बाद देखो according to question, according to question, अच्छा यहाँ पर एक और चीज मेंशन कर लेना, let the radius of the circle, uh, circles are, uh, circles are R one and R two and length, ये चीज मेंशन कर लेना, and length of arc are L one and L two. जो लेंथ ऑफ आर्क है मतलब एक छोटा सर्कल होगा इस तरीके से, एक बड़ा सर्कल होगा, और यहाँ पर दोनों के सर्कल के सेंटर के जहां जो एंगल बन रहे हैं वो 60 और 75 डिग्री है। और इस क्वेश्चन में क्या दिया है कि लेंथ ऑफ आर्क जो है, मतलब इसमें जो ये वाला मान लो ये है ओ, ये है ए और ये है बी, तो ये इसके साथ एंगल बनाया कितना डिग्री बनाया 60 डिग्री। ये ओ डैश है, ये मान लो ए डैश है और यहाँ पर है बी डैश, इसने इसके साथ एंगल कितना बनाया है 75 डिग्री। लेकिन ये जो लेंथ ऑफ आर्क है ए से लेके बी तक का डिस्टेंस एल वन और ए डैश से लेके बी डैश तक का डिस्टेंस एल टू, ये दोनों क्या है सेम है। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे according to question since L one is equal to क्या है एल टू। अब देखो एक और चीज आपको पता है कि थीटा इज इक्वल टू क्या होता है लेंथ ऑफ आर्क अपॉन में रेडियस। तो यहाँ से जब आप लेंथ की वैल्यू निकालोगे तो ये कितना आएगा थीटा इंटू रेडियस जो है आएगा, ठीक है। तो मैं इस एल वन के जगह क्या लिख सकता हूँ, एल वन के जगह मैं लिख सकता हूँ theta one R one, L two के जगह मैं क्या लिख सकता हूँ थीटा टू और are to जो है मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ। अब देखो थीटा वन हमने ऑलरेडी निकाला हुआ है, कितना है? पाई अपॉन में थ्री, ये आर वन। थीटा टू हमने कितना निकाला है? फाइव पाई बाई ट्वेल्व और यहाँ है are to. तो हमको तो रेडियस का रेशियो चाहिए। तो देखो एक काम ये करते हैं, ये पाई और इस पाई को कैंसिल कर देते हैं, तो यहाँ पर बचेगा आर वन और इस are to को नीचे ले आते हैं, तो ये हो जाएगा are to. और ये जो थ्री जो है इसको मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर डिवाइड कर रहा है, इधर जाके इसको फाइव को क्या करेगा, मल्टीप्लाई करेगा, तो ये हो जाएगा फाइव इंटू थ्री अपॉन में ट्वेल्व, थ्री वन जा थ्री फोर जा, तो रेशियो कितना आया फाइव अपॉन में फोर। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा यहाँ पर फाइव इज टू फोर। तो यहाँ पर आप लिख देना कि hence the ratio between the radius of their circles is five is to four. ये हमारा क्या है आंसर है। I hope आपको ये क्वेश्चन जो है क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलते हैं हम लोग इस क्वेश्चन, इस एक्सरसाइज के लास्ट क्वेश्चन पे, जो कि है क्वेश्चन नंबर सेवन। देखो क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, find the angle in radian through which a pendulum swings if its length is 75 centimetre and the tip describe an angle of length. देखो कुछ नहीं है, मैं आपको बड़े प्यार से क्वेश्चन को समझा रहा हूं। एक हमारे पास क्या है, पेंडुलम। देखो सेवंथ में क्या है, एक पेंडुलम है जो कि पेंडुलम क्या कर रहा है, स्विंग कर रहा है। और वो जो पेंडुलम का जो लेंथ है, मतलब जिस स्ट्रिंग पर पेंडुलम टाइट है, वो पेंडुलम का जो लेंथ है वो कितना है, 75 सेंटीमीटर है, ठीक है। I hope आप लोगों को पेंडुलम के बारे में नॉलेज होगा। पेंडुलम यहाँ पर इस तरीके से थ्रेड रहता है और यहाँ पर एक बॉब लगा हुआ होता है, ठीक है। तो इसका जो लेंथ है, ये लेंथ कितना है, 75 सेंटीमीटर है। और ये इस तरीके से क्या कर रहा है, इधर से इधर जो है स्विंग कर रहा है, ठीक है। इधर जा रहा है, फिर इधर वापिस आ रहा है, फिर इधर, फिर इधर, इस तरीके से स्विंग कर रहा है, ठीक है। तो देखो ये जो अल्टीमेटली ये जो पॉइंट है, जो फिक्स्ड पॉइंट है, ये एज अ सेंटर की तरह वर्क करेगा और ये जो लेंथ ऑफ स्ट्रिंग है या लेंथ ऑफ पेंडुलम है, ये किसके जैसा काम करेगा, रेडियस के जैसा। तो हम लोग इस क्वेश्चन में ये लिख सकते हैं कि here radius is equal to 75 centimetre. और देखो फर्स्ट केस में वो कितना आर्क डिस्क्राइब कर रहा है, 10 सेंटीमीटर, मतलब यहां से लेके यहां तक जो गया है वो पहले केस में कितना है, 10 सेंटीमीटर। मतलब ये क्या है, लेंथ ऑफ आर्क है। अगर ये पेंडुलम ऐसा पूरा घूम जाता तो क्या बनाता है, एक पूरा सर्कल बनाता है कि नहीं, लेकिन अभी पूरा नहीं घूम पाया, इसीलिए ये क्या है, लेंथ ऑफ आर्क है। उसके बाद देखो यहाँ पर जो है दूसरा केस में कितना है, 15, ये जो दूसरा केस में थोड़ा सा बढ़ गया, ये यहाँ से यहाँ चले गया। तीसरे केस में हो गया 21। तो तीनों केस में हमको ये बताना है, जैसे पहले केस में ये यहाँ से लेके यहाँ तक 10 गया है, तो इसने यहाँ से इसको ऐसा ज्वाइन कर दो, इसको यहाँ से ऐसा ज्वाइन कर दो, तो यहाँ पर जो एंगल का फॉर्मेशन हो रहा है ना, इस एंगल की वैल्यू हमको क्या करनी है, यहाँ पर फाइंड करनी है, पहले केस में, दूसरे केस में और तीसरे केस में। तो चलो क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, तो मैं इसको यहाँ पर सॉल्व करता हूं। फर्स्ट केस को हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट केस में, या फिर आपको मैंने पीछे पूरा समझा दिया है, ठीक है, ये पूरा इस तरीके से होगा करके। अब देखो सेवंथ का मैं यहाँ पर आपको सॉल्व कर रहा हूं, ठीक है। तो सेवंथ को मैं डायरेक्टली सॉल्व कर रहा हूं, कैसे डायरेक्टली सॉल्व कर रहा हूं, गिवन that के साथ, ठीक है। सो Given that radius is equal to यहाँ पर कौन होगा? 75 सेंटीमीटर और फ़र्स्ट केस में जो लेंथ ऑफ़ आर्क होगा वो कितना दिया है? देखो 10 सेंटीमीटर तो यहाँ पर ये हो जाएगा 10 सेंटीमीटर फिर आगे हम लोग लिखेंगे what we know that theta is equal to length of arc upon में रेडियस तो लेंथ ऑफ़ आर्क का जो यूनिट है वही यूनिट किसका होना चाहिए? रेडियस का भी होना चाहिए। तो लेंथ ऑफ़ आर्क अभी कितना है? 10 और ये कितना है? 75 तो ये हो जाएगा टू फाइव जा और ये हो जाएगा फिफ्टीन फाइव जा। तो हमारा आंसर कितना आया? टू बाई फाइव रेडियन अच्छा क्या इसको डिग्री में बोला है क्या? देखते हैं। तो find the length in radian बोला है। अगर रेडियन में बोला है तो हमारा काम यहीं पर कंप्लीट हो गया। Two by fifteen is the our answer ठीक है? सेकेंड केस में देखते हैं, देखो सेकेंड केस में लेंथ ऑफ़ आर्क कितना हो गया? सेकेंड केस में लेंथ ऑफ़ आर्क है 15 हो गया है। तो यहाँ पर लेंथ ऑफ़ आर्क हो जाएगा 15 centimetre. Again theta is equal to length of arc upon में रेडियस तो लेंथ ऑफ़ आर्क है 15 रेडियस कितना है हमारे पास 75 तो फाइव वन जा सॉरी फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन फाइव जा तो आंसर कितना आएगा? वन बाई फाइव इसी तरीके से थर्ड को देखते हैं 21 तो तीसरा को मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ लेंथ ऑफ़ आर्क यहाँ पर कितना है? 21 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर देखो कितना हो जाएगा, theta is equal to length of arc upon में रेडियस तो ये हो जाएगा 21 और रेडियस कितना है 75 तो 25 थ्री जा और ये 7 थ्री जा तो 7 अपॉन में 25 रेडियन का एंगल जो है फॉर्म करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये एनसीईआरटी के क्वेश्चंस जो है क्या होते हैं, कंप्लीट होते हैं और I hope आपको ये क्वेश्चन क्या हुआ होगा, समझ में जो है आ गया होगा, ठीक है। अच्छा इसके अलावा कुछ और भी क्वेश्चंस हम लोग देखते हैं, ठीक है, जो कि आपके लिए प्रैक्टिस के लिए भी हो जाएगी और आप लोगों को जितने भी एनसीईआरटी के एक्सरसाइज में आपने सॉल्व किए हैं, उसी तरीके के सिमिलर क्वेश्चन जब आप और भी सॉल्व करोगे तो आपको पूरे के पूरे प्रॉब्लम समझ में आते जाएँगे कि आपको इसमें से अप्रोच जो है क्वेश्चंस को कैसे करना है, कौन से क्वेश्चन में कैसा अप्रोच लगाना है, कौन से क्वेश्चन में कैसा अप्रोच जो है आपको लगाना है, ठीक है। सपोज़ that एक क्वेश्चन हम लोग लेते हैं, जैसे कि <clears throat> मैं यहाँ पर क्वेश्चन को लिख दे रहा हूँ, ठीक है, क्वेश्चन लिख रहा हूँ, ये एक्स्ट्रा क्वेश्चन है। देखो find the length of arc, ठीक है, ये इजी क्वेश्चन है, मैं लिख दे रहा हूँ फिर भी प्रैक्टिस के लिए। Find the length of arc of circle of circle of radius 5 centimetre 5 centimetre subtending in central angle subtending <clears throat> a central subtending a central angle measuring 15 degree measuring 15 degree. चलो ये एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, आप वीडियो को पहले पॉज करो और खुद से इसको सॉल्व करने की जो है कोशिश करो, ठीक है। उसके बाद जो है वीडियो को प्ले करके आप इसको देखोगे। तो देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, find the length of arc, ठीक है, लेंथ ऑफ आर्क फाइंड करना है। सबसे पहले देखते हैं गिवन दैट क्या है। Given that radius of a circle, ये हमको गिवन है, रेडियस ऑफ सर्कल कितना है, 5 सेंटीमीटर, ये रेडियस ऑफ अ सर्कल है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखो जो थीटा है, थीटा कितना दिया है, 15 डिग्री है, लेकिन इसको रेडियन में बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, 5 बाई एटीन से जो है मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा थ्री फाइव जा और ये हो जाएगा थर्टी सिक्स जा, उसके बाद ये हो जाएगा थ्री वन जा और ये हो जाएगा ट्वेल्व थ्री जा। तो अल्टीमेटली इसकी वैल्यू कितनी आ गई, pi by twelve radian, theta की वैल्यू इसमें जो है आ गई है, ठीक है। अब आपको इस क्वेश्चन में निकालना क्या है, तो इस क्वेश्चन में आपको फाइंड करना है लेंथ ऑफ आर्क। तो इसको मैं यहाँ पर लिख देता हूं, to find L is equal to what, कैसे निकालोगे, तो यहाँ देखो, since we have theta is equal to length of arc upon में रेडियस, तो देखो अभी तो हमको लेंथ ऑफ आर्क चाहिए, रेडियस हमको पता है 5 है, और यहाँ पर देखो पाई, थीटा की वैल्यू कितनी निकाल ली है हमने, पाई बाई ट्वेल्व। तो ये 5 यहाँ जाकर इसको मल्टीप्लाई करेगा तो it will become 5 pi upon में 12 radian is equal to length of arc, ठीक है। तो ये इजी क्वेश्चन था, कोई बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन जो है नहीं था। I hope आप ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। और इस तरीके के जब आपको क्वेश्चन मिले तो वो क्वेश्चन आपसे बड़े इजीली जो है बनने चाहिए, ठीक है। चलो अच्छा, एक।